Hello everyone, I am Himanshi. Welcome to Civil Panda audio article. आज हम डिस्कस करेंगे 2 दिसंबर के सारे इंपॉर्टेंट मध्य प्रदेश, नेशनल और इंटरनेशनल Current Affairs के बारे में। साथ ही इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे, इसलिए ऑडियो आर्टिकल को लास्ट तक सुनिएगा। चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में वॉलमार्ट फ्लिपकार्ट ने एमएसएमई का समर्थन करने के लिए किस स्टेट के साथ एग्रीमेंट साइन किया है? तो इसका आंसर है मध्य प्रदेश। वॉलमार्ट और फ्लिपकार्ट कंपनी ने एमएसएमई का समर्थन करने के लिए मध्य प्रदेश के साथ एग्रीमेंट साइन किया है। बात करें फ्लिपकार्ट की तो इसको फाउंड किया गया था 2007 में। हेडक्वार्टर है बेंगलोर, कर्नाटका। फाउंडर हैं सचिन बंसल और बिनी बंसल और यहाँ के वर्तमान सीईओ हैं कल्याण कृष्णमूर्ति। बात करें वॉलमार्ट की तो इसके फाउंडर हैं सैम वॉल्टन। इसको फाउंड किया गया था 2 जुलाई 1962 में और इसके प्रेजेंट सीईओ हैं डॉग मैकमिलन। नेक्स्ट, हाल ही में वर्ल्ड एड्स डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर है 1 दिसंबर। 1 दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया गया है दोस्तों। इस बार की थीम थी एंड इनइक्वालिटी, एंड एड्स और एंड पेंडेमिक। साथ ही दोस्तों आपको ये भी याद रखना है कि हाल ही में बीएसएफ ने अपना 57 फाउंडेशन डे मनाया है 1 दिसंबर को। बीएसएफ की स्थापना हुई थी 1 दिसंबर 1965 में। डायरेक्टर जनरल है बीएसएफ के पंकज कुमार सिंह और मोटो है duty on to death. Next, हाल ही में सैंड्रा मेसान ने किस कंट्री की फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी है? तो इसका आंसर है बारबाडोस। सैंड्रा मेसान बारबाडोस की फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी है। इनका नाम आपको याद रखना है। बात करें बारबाडोस की तो ये कैरेबियन कंट्री है जो कि हाल ही में रिपब्लिक कंट्री बन गई है। इसकी कैपिटल है ब्रिजटाउन, करेंसी है बारबाडोस डॉलर। नेक्स्ट, हाल ही में इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन इंटरपोल के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं? तो इसका आंसर है नजील अल रियासी। नजील अल रियासी इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इंटरपोल के न्यू चेयरमैन बने हैं। बात करें इंटरपोल की तो इसको फाउंड किया गया था 1923 में। हेडक्वार्टर है Lyon, France. Operation हिएची सेकेंड इंटरपोल के साइबर क्राइम से रिलेटेड है, इसे भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट, हाल ही में किस कंट्री ने फ्यूचर सोल्जर मॉडर्नाइजेशन स्कीम की शुरुआत की है? तो इसका आंसर है यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके ने। यूके ने फ्यूचर सोल्जर मॉडर्नाइजेशन स्कीम की शुरुआत की है। यूके ने वर्ल्ड में अपनी मिलिट्री पावर को बढ़ाने के लिए इसे लॉन्च किया है। बात करें यूके की तो इसमें शामिल कंट्रीज़ हैं England, Scotland, Wales, North Ireland. इसकी कैपिटल है लंदन जो कि टेम्स नदी के किनारे बसी है। करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग। प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन। यूके और इंडिया के बीच जो मिलिट्री एक्सरसाइज है वो देख लेते हैं, जैसे कि कोंकण शक्ति और Ajay warrior. Forty seventh G seven summit two thousand twenty one England में आयोजित हुई थी। इंग्लैंड के ग्रीनविच से प्राइम मेरिडियन लाइन गुजरती है, इसे भी आपको याद रखना है। और हर घर में इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन लगाने वाला पहला देश यूके बना है। इंग्लैंड के लिवरपूल सिटी के नाम यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट से हटा दिया गया है, इसे भी आपको याद रखना है दोस्तों। साथ ही दोस्तों एक इंग्लिश चैनल का नाम आपको याद रखना है जो कि यूके और फ्रांस के बीच है। फर्स्ट इंडियन जो इंग्लिश चैनल पार किए थे उनका नाम है मिहिर सेन, और फर्स्ट इंडियन फीमेल जो इंग्लिश चैनल पार की थी उनका नाम है आरती सान्हा। दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है एग्जाम में, इसलिए आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में किस स्टेट में इंडिया का first proved organic fruit kiwi launch किया गया है? तो इसका आंसर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में इंडिया का first proved organic fruit kiwi launch किया गया है। बात करें अरुणाचल प्रदेश की तो इसकी कैपिटल है ईटानगर, चीफ मिनिस्टर है पेमा खांडू, गवर्नर हैं बिस्वभूषण हरीशचंद्र। लोकसभा सीट है यहाँ की टू और राज्यसभा सीट है यहाँ की वन। नामदफा नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में है, मौलिंग नेशनल पार्क भी अरुणाचल प्रदेश में है, रोडोडेंड्रॉन पार्क अरुणाचल प्रदेश में है। डैम जो अरुणाचल प्रदेश में है वो है रानानाडी डैम, इसे आपको याद रखना है। साथ ही दोस्तों आपको ये भी याद रखना है कि हाल ही में अरुणाचल प्रदेश ने केसरे हिंद नाम से स्टेट बटरफ्लाई घोषित की है और हाल ही में संजय दत्त को अरुणाचल प्रदेश का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट, हाल ही में book democracy politician and governors किसने लिखी है? तो इसका आंसर है doctor A Surya Prakash. Doctor A Surya Prakash ने democracy politician and governors book लिखी है। इसे वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू ने लॉन्च किया है, इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में श्री विनीला सीताराम शास्त्री की डेथ हो गई है, वे कौन थे? तो इसका आंसर है सिंगर। ये एक सिंगर, तेलुगु सिंगर थे जिनकी हाल ही में डेथ हो गई है। तो श्री वेनेला सीतारमन शास्त्री का नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी डेटा के अनुसार कंट्री का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब कौन सा बना है? तो इसका आंसर है गुजरात। गुजरात सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया है दोस्तों। इनका, इसका नाम आपको याद रखना है। बात करें गुजरात की तो इसकी कैपिटल है गांधीनगर। इसका गठन किया गया था 1960 को में। चीफ मिनिस्टर हैं भूपेंद्र पटेल, गवर्नर हैं श्री आचार्य देवव्रत। लोकसभा सीट है यहाँ की 26 और राज्यसभा सीट है यहाँ की 11। हाल ही में गुजरात हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अरविंद कुमार बने हैं, इनका नाम भी आपको याद रखना है। गुजरात के कुछ नेशनल पार्क के नाम हैं जो अक्सर एग्जाम में आते हैं, वो एक बार रिवाइज कर लेते हैं, जैसे कि Gir national park, marine national park, black buck national park, gulf of Kutch national park और वंसदा नेशनल पार्क। गुजरात के इम्पोर्टेंट डैम के नाम याद कर लेते हैं, जैसे कि उकाई डैम जो कि ताप्ती रवि नदी के किनारे बस है, कडाना डैम माही नदी के किनारे बना है, सरदार सरोवर डैम नर्मदा नदी के किनारे बना है, करंजन डैम करंजन नदी के किनारे बना है, मिट्टी डैम, अजी डैम और सीपू डैम के भी नाम आपको याद रखने हैं। गुजरात में चार वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, जैसे कि धोलावीरा जो कि फोर्टीथ वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, चंपानेर पावागढ़ भी एक गुजरात में साइट है, रानी की वाव और हिस्टोरिक सिटी ऑफ अहमदाबाद भी गुजरात में वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं गुजरात के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में एडटेक स्टार्टअप गुवी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है? तो इसका आंसर है स्मृति मंधाना। स्मृति मंधाना जो कि एक क्रिकेटर हैं, इन्हें एडटेक स्टार्टअप गुवी का ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में रोपवे सर्विस शुरू करने वाला इंडिया का पहला सिटी कौन बन गया है? तो इसका आंसर है बनारस। बनारस रोपवे सर्विस शुरू करने वाला इंडिया का पहला सिटी बना है, जिसे वाराणसी भी बोलते हैं दोस्तों। आइए कुछ फैक्ट डिस्कस कर लेते हैं वाराणसी के बारे में। घाट ऑफ वाराणसी को टेंटेटिव लिस्ट ऑफ यूनेस्को में शामिल किया गया है। वाराणसी कैपिटल ऑफ काशी थी ड्यूरिंग बुद्धा टाइम, इसे भी आपको याद रखना है। घाट जो इम्पोर्टेंट है वाराणसी के, उसे देख लेते हैं, जैसे कि मणिकर्णिका घाट, पंचगंगा घाट, हरीशचंद्र घाट। नेक्स्ट, हाल ही में नेशनल सिक्योरिटी कॉलेज का चीफ किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका आंसर है मनोज कुमार मंगू। मनोज कुमार मंगू को नेशनल सिक्योरिटी कॉलेज का चीफ अपॉइंट किया गया है। दोस्तों, national security college new Delhi में है, इसे भी आपको याद रखना है। तो ये था आज का डिस्कशन, I hope आप लोग को पसंद आया होगा। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इंटरपोल के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑडियो आर्टिकल पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर करें। जय हिंद।